Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको high neck collar kurti with designer sleeve बनाना बताऊंगी। ये मैंने 2 मीटर रेयन का फैब्रिक लिया है। तो सबसे पहले हम फैब्रिक को फोर फोल्ड में बिछाएंगे। तो मेरी साइड है वो बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो खुली वाली साइड है। तो इस तरह से फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड में बिछाया हुआ है और इसकी टोटल लेंथ मैंने 43 इंच रखी है। ये 42 इंच हमारी रेडी होगी, 1 इंच हमारा सिलाई मार्जिन में जाएगा। और शोल्डर के लिए मैं 7.5 इंच पर निशान लगाऊंगी। इसमें हम कॉलर नेक बनाने वाले हैं। तो शोल्डर के लिए मैंने 7.5 इंच पर निशान लगाया है और आर्म होल की लेंथ भी मैं 7.5 इंच ही रखूँगी। 7.5 इंच पर निशान लगाते हुए हम सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। जितना हमने शोल्डर लिया है उतना ही हमें आर्म होल भी लेना है। अभी यहाँ से हम चेस्ट का मेजरमेंट लेंगे। तो चेस्ट आपकी जो भी हो उसे डिवाइड बाय 4 करके उसमें 2 इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने 11 इंच का फैब्रिक लिया है और सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। और बैक आर्म होल के लिए मैं 1.5 इंच पर निशान लगाऊंगी और फ्रंट आर्म होल के लिए 1 इंच पर निशान लगाऊंगी और दोनों निशानों पर हम राउंड शेप ड्रॉ कर देंगे। और ऊपर से एक निशान मैं 14 इंच पर लगाऊंगी कमर की चौड़ाई के लिए और दूसरा निशान मैं 20 इंच पर लगाऊंगी हिप की चौड़ाई के लिए। अभी जहाँ पर हमने 14 इंच पर निशान लगाया है वहाँ पर हमें कमर की चौड़ाई का फोर्थ पार्ट लेना है और उसमें भी हम 2 इंच ऐड कर देंगे सिलाई मार्जिन के लिए। और जो हमने 20 इंच पर निशान लगाया है वहाँ पर हमें हिप की चौड़ाई का फोर्थ पार्ट लेना है और उसमें भी हमें 2 इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। और जितना हमने हिप के लिए निशान लगाया है उतना ही निशान हमें नीचे से भी लगाना है और उसमें भी हम 2 इंच ऐड कर देंगे सिलाई मार्जिन के लिए। और तीनों निशानों को मिलाते हुए हम लाइन ड्रॉ कर लेंगे। नीचे तक हमें इसमें लाइन ड्रॉ कर लेनी है। अभी गले की चौड़ाई के लिए मैं 3 इंच पर निशान लगाऊंगी। इसमें हम कॉलर नेक बनाने वाले हैं। और पीछे की गले की लंबाई में 1 इंच रखूंगी और आगे की गले की लंबाई में 3 इंच रखूंगी। और दोनों निशानों पर हम राउंड शेप ड्रॉ कर देंगे फ्रंट और बैक नेक के लिए। अभी हाफ इंच का हम इसमें शोल्डर स्लोप देंगे। तो हाफ इंच पर निशान लगाते हुए हम तिरछी लाइन ड्रॉ कर लेंगे और सबसे पहले हम बैक नेक और बैक आर्म होल की कटिंग कर देंगे। तो ये देखिए मैंने इसकी कटिंग कर ली है। अभी जहाँ पर हमारी कमर की चौड़ाई है और हिप की चौड़ाई है वहाँ पर हम एक छोटा सा कट लगा लेंगे। अभी हम इसमें से एक पार्ट को निकाल लेंगे और इसे वापस से डबल फोल्ड करते हुए फ्रंट नेक और फ्रंट आर्म होल की कटिंग कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने इसकी कटिंग कर ली है। अभी फ्रंट पार्ट में हमें सेंटर में एक कट लगा देना है। पूरे टॉप पार्ट में हम सेंटर में कट लगा देंगे तो इस तरह से 2 पीस हो जाएंगे फ्रंट पार्ट के लिए। अभी हम स्लीव की कटिंग करेंगे। तो फैब्रिक को मैंने 4 फोल्ड में बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो खुली वाली साइड है।
और स्लीव की टोटल लेंथ मैंने सत्रह इंच रखी है, ये सोलह इंच हमारी रेडी होगी। और ऊपर से स्लीव की चौड़ाई मैंने साढ़े आठ इंच रखी है और कैप स्लीव की लेंथ के लिए मैं तीन इंच पर निशान लगाऊँगी। बंद वाली साइड से भी हमें तीन इंच पर निशान लगाना है और एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेनी है। और खुली वाली साइड से हम दो इंच पर निशान लगाएँगे सिलाई मार्जिन के लिए और इसमें हमें स्लीव का शेप ड्रॉ कर लेना है। अभी नीचे से मेरी स्लीव की चौड़ाई साढ़े पाँच इंच है तो इसमें मैं दो इंच ऐड करूँगी सिलाई मार्जिन के लिए। तो टोटल मैंने साढ़े सात इंच पर निशान लगाया है और साइड से भी हम लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अभी इसे हमें कट कर देना है। तो इस तरह से मैंने स्लीव की कटिंग कर ली है। अभी ये मैंने दो स्ट्रिप ली हुई है, एक की चौड़ाई मैंने तीन इंच रखी है और एक की चौड़ाई मैंने दो इंच रखी है। अभी जो हमारी तीन इंच चौड़ी पट्टी है उसे हमें राइट साइड के ऊपर रखना है। इसे हम सीधी साइड से ही पट्टी को रखेंगे और पूरी पट्टी में हमें सिलाई लगा देनी है। उसके बाद हम पट्टी की बॉर्डर को फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगाएँगे। उसके बाद आधी पट्टी को हम अंदर की साइड मोड़ देंगे और आधी पट्टी हमें बाहर की साइड रखनी है। और लेफ़्ट साइड पर हम दो इंच चौड़ी पट्टी को रखेंगे और इसमें हम सिलाई लगाएँगे। और इसकी बॉर्डर को फोल्ड करते हुए हम पूरी पट्टी को अंदर की साइड मोड़ देंगे। पूरी पट्टी को हमें अंदर की साइड मोड़ देना है। तो ये देखिए मैंने इसमें पट्टी अटैच कर दी है। दोनों ही साइड से मैंने पट्टी को अटैच कर लिया है। अभी जो लेफ़्ट वाली साइड की पट्टी है उसे हम राइट वाली साइड की पट्टी के ऊपर रखेंगे और ऊपर से हम तीन से चार इंच तक छोड़ते हुए इसमें सिलाई लगाएँगे। ऊपर से हमें तीन या चार इंच तक छोड़ देना है। इसमें हम हुक्स एंड आइस अटैच करेंगे या फिर बटन्स अटैच कर लेंगे ऊपर की तरफ से और नीचे से भी हम पंद्रह इंच छोड़ते हुए सिलाई लगाएँगे। इसमें हम फ्रंट स्लिट बनाने वाले हैं तो नीचे से हमें पंद्रह इंच छोड़ देना है और ऊपर से भी हमें चार इंच छोड़ देना है और इसके ऊपर सिलाई लगा देनी है। तो ये देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा दी है। अभी एक पार्ट के ऊपर दूसरा पार्ट हमें उल्टा रखना है और इसके शोल्डर जॉइंट कर लेने हैं। तो ये देखिए मैंने इसके शोल्डर जॉइंट कर लिए हैं। अभी हम इसमें स्लीव अटैच करेंगे। तो स्लीव को हमें उल्टा रखना है और सेंटर से ही स्लीव को हम अटैच कर लेंगे सिलाई लगाते हुए। और इसी तरह से दूसरी स्लीव भी हम इसमें अटैच कर लेंगे सिलाई लगाते हुए। तो ये देखिए मैंने इसमें स्लीव अटैच कर ली है दोनों ही साइड से। अभी नीचे की तरफ से हम इसमें पट्टी अटैच करने वाले हैं। तो ये मैंने दो पट्टी ली हुई है, इसकी चौड़ाई मैंने दो इंच रखी है और लंबाई मैंने पाँच इंच रखी है। अभी दोनों पट्टी को एक दूसरे के ऊपर रखना है और साइड से हम इसमें सिलाई लगाएंगे। दोनों साइड से सिलाई लगाएंगे और सेंटर में हम नीचे की तरफ से वी शेप में सिलाई लगाएंगे। नीचे की तरफ से हमें वी शेप में सिलाई लगानी है।
तो ये देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा दी है। अभी जो नीचे का एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हमें कट कर देना है। दोनों साइड का एक्स्ट्रा फैब्रिक हम कट कर लेंगे और पट्टी को हम सीधी साइड पर पलट देंगे। पहले हम इसके कोनों पर छोटा सा कट लगा लेंगे और कट लगाने के बाद हम पट्टी को सीधी साइड पर पलट देंगे। पलटने के बाद हमें इसके कोनों को अच्छे से बाहर निकाल लेना है और उसके बाद आप चाहे तो इसमें प्रेस लगा सकते हैं इसे सेट करने के लिए। अभी हम पट्टी को उल्टी साइड से अटैच करेंगे तो सबसे पहले हमें स्लीव के सेंटर में एक छोटा सा कट लगा देना है। स्लीव के बिल्कुल सेंटर में हम कट लगाएंगे और सेंटर में हमें पट्टी को रखना है और पहले हम इसमें सिलाई लगा लेंगे और सिलाई लगाने के बाद जो स्लीव की बॉर्डर है उसे हमें डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देनी है। तो ये देखिए मैंने स्लीव की बॉर्डर को फोल्ड करते हुए सिलाई लगा दी है। अभी इस पट्टी को हम सीधी साइड पर टर्न कर लेंगे और इसके ऊपर हम एक बटन लगा लेंगे और ऐसे ही हम दूसरी स्लीव भी रेडी कर लेंगे। अभी हम इसके लिए कॉलर कट करेंगे तो सबसे पहले जो हमारा नेक है उसका हमें मेजरमेंट लेना होगा। तो पूरे राउंड नेक का हम मेजरमेंट ले लेंगे। ये कुर्ती को मैंने डबल फोल्ड में बिछाया हुआ है तो हमें पूरे राउंड नेक का मेजरमेंट लेना होगा। तो ये मेरा सवा आठ इंच आ रहा है तो हमें साढ़े सोलह इंच का कॉलर कट करना होगा। तो ये मैंने बुकरम ली हुई है। सबसे पहले हम इसे डबल फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर एक पिन लगा लेंगे। और कैनवास की चौड़ाई मैंने तीन इंच रखी है और लंबाई मैंने सत्रह इंच रखी है। तो सबसे पहले जो ऊपर की साइड है उसके सेंटर में हम एक निशान लगा लेंगे। बिल्कुल सेंटर में हमें एक निशान लगाना है। अभी जो इसकी चौड़ाई है वहाँ पर भी हम एक सेंटर में निशान लगा लेंगे। खुली वाली साइड से हमें ये निशान लगाना है। अभी जो हमने ऊपर से निशान लगाया है उसे हमें राउंड शेप देते हुए जो हमने साइड में निशान लगाया है उसके साथ मिला देना है राउंड शेप देते हुए। पिन को हम दूसरी साइड लगा लेंगे। अभी जहाँ पर हमारी चौड़ाई है वहाँ पर हम एक इंच पर निशान लगाएंगे। हम एक इंच का कॉलर बनाने वाले हैं तो हमें एक इंच पर निशान लगा देना है और पूरे कॉलर का हम एक इंच पर निशान लगाते जाएंगे और एक इंच पर निशान लगाते हुए हम इसमें राउंड शेप ड्रॉ कर लेंगे। जहाँ तक हमने निशान लगाया है वहाँ तक ही हमें इसमें राउंड शेप ड्रॉ करना है। अभी पहले हम ऊपर से इसका मेजरमेंट ले लेंगे। तो ऊपर से हमें सवा आठ इंच पर निशान लगाना है। ऊपर से ही हम इसमें सवा आठ इंच पर निशान लगा लेंगे। अभी उसी के नीचे हमें हल्का सा राउंड शेप देते हुए लाइन ड्रॉ कर लेनी है।
नीचे की तरफ से हम इसमें हल्का सा राउंड शेप ड्रॉ कर लेंगे। अभी इसे हमें कट कर देना है। तो इस तरह से मैंने कॉलर की कटिंग कर ली है। अभी हम इसे फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लेंगे। तो मैंने ये दो फैब्रिक के पीस लिए हैं। अभी एक फैब्रिक के ऊपर हम कॉलर को पेस्ट कर लेंगे प्रेस की मदद से। तो ये देखिए मैंने इसे पेस्ट कर लिया है। अभी इसका एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हमें कट कर देना है। हाफ इंच तक का फैब्रिक छोड़ते हुए हमें एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर लेना है। अभी जो ऊपर से एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम अंदर की साइड रखते हुए इसके ऊपर प्रेस लगा देंगे। फैब्रिक को फोल्ड करते हुए हमें इसके ऊपर प्रेस लगा देनी है। तो ये देखिए मैंने इसके ऊपर प्रेस लगा दी है। अभी जो दूसरा वाला फैब्रिक का पीस है उसके ऊपर हम इस कॉलर को रखेंगे और इसका भी एक्स्ट्रा फैब्रिक हमें कट कर लेना है। अभी सबसे पहले हमें नीचे की साइड से इसमें सिलाई लगानी है। नीचे का जो राउंड वाला पार्ट है उसके ऊपर हमें सिलाई लगानी है। ध्यान रहे हमारी सिलाई बिल्कुल बुकरम के पास में आनी चाहिए, बुकरम के ऊपर हम सिलाई नहीं लगाएंगे। तो पूरे राउंड पार्ट के ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। नीचे का फैब्रिक अच्छे से एडजस्ट करते हुए हम इसमें सिलाई लगाएंगे। आप चाहे तो पहले इसे पिन से सिक्योर भी कर सकते हैं। तो पूरे में हम सिलाई लगा लेंगे। अभी जो नीचे की साइड का थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे भी हम कट कर लेंगे और कट करने के बाद हम इसके ऊपर छोटे-छोटे कट लगाएंगे। और कट लगाने के बाद हम कॉलर को सीधी साइड पर पलट देंगे। कॉलर को हमें अच्छे से सीधी साइड पर पलट देना है और इसके ऊपर हमें प्रेस लगा लेनी है। इसके कोनों को भी हम अच्छे से बाहर की तरफ निकाल लेंगे। अभी सबसे पहले हमें कॉलर के सेंटर में एक छोटा सा कट लगा लेना है या फिर आप एक छोटा सा निशान लगा लीजिएगा कॉलर के सेंटर में। बिल्कुल छोटा सा ही हमें कट लगाना है। अभी जो हमारे कुर्ती का नेक है उसके सेंटर में भी हम एक छोटा सा कट लगा लेंगे।
कुर्ती के बिल्कुल सेंटर में हमें एक कट लगा देना है। अभी इस कॉलर को हम उल्टी साइड से नेक के ऊपर रखेंगे और जो हमने कट लगाया है वहीं से हमें कॉलर को अटैच करते हुए जाना है। तो जो हमने हाफ इंच फैब्रिक एक्स्ट्रा छोड़ा था वहीं पर हमें इसमें सिलाई लगानी है। कॉलर को हमें बिल्कुल भी खींचना नहीं है, बिल्कुल हल्के हाथों से हमें इसे अटैच करना है सिलाई लगाते हुए। तो पूरे राउंड नेक के ऊपर हम कॉलर को अटैच कर लेंगे और इसी तरह से दूसरी साइड से भी हम कॉलर को अटैच कर लेंगे सिलाई लगाते हुए। अच्छे से हमें इसे एडजस्ट करते हुए अटैच करना है। कॉलर को हमें बिल्कुल हल्के हाथों से ही अटैच कर लेना है सिलाई लगाते हुए। अभी इस कॉलर को हम सीधी साइड पर पलट देंगे और पलटने के बाद हम इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। जो इसके कोने हैं उसे हमें अच्छे से एडजस्ट करना है और कॉलर के अंदर दबाना है। एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम कट कर लेंगे और कॉलर को अच्छी फिनिशिंग के साथ हमें इसमें सिलाई लगानी है। जो अंदर की सिलाई है उसे अंदर की साइड दबाते हुए हम कॉलर को अटैच कर लेंगे। इस तरह से कॉलर अटैच करने से हमारा कॉलर बहुत ही फिनिशिंग से बैठ जाता है। तो कॉलर में हमें पूरे राउंड नेक के ऊपर सिलाई लगा देनी है। तो ये देखिए मैंने इसमें कॉलर अटैच कर दिया है और ये कितनी फिनिशिंग से बैठ चुका है। अभी इसे हम उल्टा कर देंगे। कुर्ती को हमें उल्टा कर लेना है और साइड से दो इंच का गैप देते हुए हम इसकी फिटिंग कर लेंगे। जहाँ तक हमने हिप के लिए निशान लगाया है वहाँ तक ही हमें इसकी फिटिंग कर लेनी है। उसके बाद जो इसके साइड के चाक है उसे हम डबल फोल्ड करेंगे और इसमें सिलाई लगा लेंगे। नीचे और ऊपर के दोनों ही चाक को हमें डबल फोल्ड करना है और इसमें सिलाई लगा देनी है। उसी तरह से दूसरी साइड भी हम दो इंच का गैप देते हुए हिप राउंड तक इसकी फिटिंग कर लेंगे। उसके बाद इसके चाक को भी हम डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगाएंगे। उसके बाद जो नीचे की बॉर्डर है उसे भी हमें डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देनी है। तो ये देखिए मैंने इसकी फिटिंग कर ली है दोनों ही साइड से और नीचे की चाक को भी मैंने फोल्ड कर लिया है। दोनों ही साइड से मैंने इसकी फिटिंग कर ली है और दोनों ही साइड के चाक को मैंने फोल्ड कर लिया है और नीचे की बॉर्डर को भी मैंने डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दी है। अभी जो स्लीव में हमने पट्टी अटैच की है उसे हम सीधी साइड पर टर्न कर देंगे और इसके ऊपर हम एक बटन लगा लेंगे।
दोनों ही साइड पर हम बटन लगा लेंगे। उसके बाद जो सेंटर में हमने पट्टी अटैच की है उसके ऊपर भी हम बटन्स लगा लेंगे। दोनों ही स्लीव में हमें बटन्स लगा लेने हैं और सेंटर में भी हम इसमें डेकोरेटिव बटन्स अटैच कर लेंगे। और ऊपर से जो हमने चार इंच खुला छोड़ा है उसके ऊपर भी हम बटन्स अटैच कर लेंगे एंड बटन हॉल बना लेंगे। तो इसी के साथ ये हमारी high neck designer collar kurti बनकर रेडी हो चुकी है और ये है इसका final look. So friends, I hope आपको आज का ये ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। मेरा ये वीडियो देखने के लिए thank you so much guys.